फिल्म को देखने के बाद मैं बहुत निराश हुआ हूँ और मुझे लगा कि मैं क्यों देखने किया फिल्म मुझे बिल्कु पसंद नहीं आई पिक्चर किसी भी एंगल से सर मुझे ये पूछे कि क्या पसंद नहीं आया उसमें मतलब है कि सिर्फ दो चीजे मैं बोल सकता हूँ कि पसंद आई मुझे पिक्चर में एक तो थोड़ा बैग्गराउंड म्यूजिक पसंद आया उसका म्यूजिक थोड़ा ठीक था दूसरा सिनेमेटरग्राफी अच्छी थी पस ये जो दो चीजे अच्छी लगी बाकी कारेक्टराइजेशन से लेके फिल्म के जो एक्जेक्यूशन था फिल्म के सीन्स थे फिल्म के जो सिचुशन सी सब मतलब है कि इनका कोई सरपाऊ नहीं था मैं यही कहूंगा सब आप मुझे मी समझ में रहा कि यह क्यों बनाई किसके लिए बनाई किसको दिखाने के लिए बनाई है आइधों तिंक एवन बच्चों से लेकर और और इंस से लेकर जो मॉडं निजिम की बात करते हैं वो एक कोई मॉडं फिल्म भी नहीं है किस एंगल से मॉडं है I don't know what they are trying to say. Such a big movie. I had a lot of expectation from this movie. मुझे रगा था कि ज़रूर लोगों बात कर रहा है पर कुछ तो होगा इस मुवी में. क्या है कि मुझे प्रसनेव काफी कांटक करके बात करने कोशिश की मैंने कोई स्टेटमेंट मैं नहीं दूँगा जब तक मैं पिक्चर नहीं देखूँआ. पिक्चर देखने के बाद में मेरे को शरम आई कि मैं क्या स्टेटमेंट दूँ इसको लेके. मतलब है कि चलिए मेरी बात छोड़ी है मैं तो इस प्रोफेशन से हूँ इस क्यारेक्टर में निभा चुका हूँ पर जो थेटर में लोग बैठे हुए थे मेरे आसपास में उनकी रियक्शन में बहुत खराब थे. बाजू में बैठे हुए एक आदमी दूसर अपने किसी साथी से बात कर रहा था और खहरा था क्या ओल्टा सीजर दिखा रहे हैं रामाइंड के नाम पर आप सोचिए और जबकि उन्होंने बहुत क्लियर डिस्क्लेमर में लिखा हुआ था कि बालमी की रामाइंड से होने ही मैं कहता हूँ कि एस इस तेश का नागरिक होने के नाते अपने कल्चर संस्क्रिती के बारे में मैं बहुत रिस्पेक करता हूं अपनी संस्क्रिती की उसका एक हिस्सा होने के नाते मुझे लगए कि मैं पड़दा फाड़ दूँ मुझे लगता है कि वह हनुमान जी कि सीट रखी है, सारी सीट है हनुमान जी देखके मतलब कि सार पीटते होंगे कि यार किस तरह के डायलोग मुझसे बुलवा रहा है मेरे कारेक्टर से हनुमान जी हमारे यहाँ पे बहुत मानिता है उनकी बहुत बड़े-बड़े मंदिर है उनका बहुत पूजा जाता है कैसे वो बोल सकते हैं इस तरह की बाते हैं उनको सोचने से पहले जरावी ख्याल नहीं आया कि इस तरह की डायलोग हम हनुमान जी की कैरेक्टर के साथ बुलवा रहा है या पिर मेगनाद भी बहुत हुश्यार मेरे ख्याल से कैरेक्टर रहा है रमाइन का उससे कह रहे है आबे चल निकल ले या बंबी या फुटपाती लैंगविच कहलवा रहे हैं आप उससे या रावन जैसा ग्यानी आदमी लोहा पीट रहा है आप सोचluded कर लोहा रहा है है या बोलरा है कहा अभे तेरी बुच्चे में घूम रहा है क्या है यह बात बताईगी को अगर एक मेरे फट जान चाहे ऐ या वो डबारा जुड़ता या सिलाही वाह पे ओर ऍट कर लेए एक चुछ हो गया हो गया पर इन्हों यह डेमेज क्यों किया? क्या सोच के किया? मॉडरन आपने बनाना था, मॉडरन के बहुत से और तरीके हैं, रादर दिन इस तरह किसे मॉडरन बनाने की कोशिश कर रही है, हमारे, आप यह बताइए कि आज भी, अगर आप किसी भी हनुमान जी के मंदिर में चले जाएए, यंग्स्टर जाते हैं, वहाँ पर टीका लगाते हैं, हनुमान जी का पाट करते हैं, या हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, लोग हनुमान चालीसा जेब में लेके घूमते हैं, मुझे याद है, मैं फ्लाइट में था कहीं पर कुछ यंग्स्टर थे जो थोड़े मेरे खाल से हो सकते शायद पहली बार या दूसरी बार जा रहे होंगे तो आप पहली पर जा रहे हो थोड़ा सा नर्वसनेस होती है, वो हनुमान 40 पढ़ रहते हैं फ्लाइट के अंदर, आ झाले हिए।